हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rasoi with gapshap में। आज मैं बना रही हूँ मूंगफली की chikki. इसके लिए हमने मूंगफली ले ली है एक कटोरी और आधी कटोरी हमने इसमें गुड़ लिया है। तो सबसे पहले हम मूंगफली को रोस्ट कर लेते हैं। ये देखिए हमने पैन चढ़ा दिया है और इसमें हम डाल देंगे हमारी ये मूंगफली। अब मूंगफली को लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए ये और इसका ये छिलका आराम से आसानी से उतरने लग जाए। देखिए अभी नहीं उतर रहा ना, तो अच्छे से छिलका उतरने लग जाए जब तक हम इसको रोस्ट कर लेंगे। देखिए मूंगफली को भूनते हुए 5-7 मिनट हो गए हैं। मीडियम आंच पे हमने इसको लगातार चलाते हुए भून लिया है। देखिए छिलका थोड़ा उतरने लगा है, लेकिन अभी अच्छी तरह से नहीं उतर रहा। 1-2 मिनट इसको और भून लेते हैं। ये देखिए मूंगफली हमारी चटकने लगी है और छिलका भी उतर रहा है। ठंडा होने के बाद ये आराम से उतर जाएगा। इसको हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको बिल्कुल ठंडा करके इसके हम छिलके निकाल लेंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट हमने सारे छिलके निकाल लिए हैं और इसको कपड़े के ऊपर, जब ये ठंडी हो जाए, कपड़े के ऊपर रख के इसको अच्छी तरह से मसल के और इसको फिर छिलकों को अलग कर लेंगे। पैन चढ़ा दिया हमने, इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी गुड़, एक बड़ा चम्मच इसमें हम पानी डाल देंगे। सबका देखिए बनाने का तरीका अलग अलग होता है। मैं जैसे घर पे बनाती हूँ मैं वो आपको बता रही हूँ। आँच को अब हम धीमा रखेंगे, बहुत तेज़ आंच पर इसको नहीं पकाएंगे। मेल्ट कर लेते हैं गुड़ को। गुड़ को हमने पहले छोटा छोटा काट लिया था ताकि जल्दी से मेल्ट हो जाए। गुड़ को हमने अच्छे तरह से पकाना है और अगर हमने अच्छी तरह से गुड़ नहीं पकाया तो ये जो हमारी जो मूंगफली की chikki बना रहे हैं हम, ये दांतों पे चिपकेगी। तो इसकी पूरा जो इसका प्रोसेस है प्लीज़ अच्छी तरह से देखिएगा। बहुत ही बढ़िया सी chikki बन जाएगी घर पर ही, बिल्कुल मार्केट जैसी। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। इसके अंदर अब हम 2 चम्मच चीनी डाल देंगे। देखिए ये वाले चम्मच है बड़े। इससे क्या हमारी chikki बहुत ही बढ़िया बनेगी, बिल्कुल मार्केट जैसी।
चीनी भी हमारी अच्छे से घुल जाए। गुड़ आप थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं। एक कटोरी मूंगफली में ऑलमोस्ट एक कटोरी गुड़ चला जाता है। आप कितना मीठा पसंद करते हैं इसमें भी। कभी कभी आपने chikki देखी होगी उसमें गुड़ ज़्यादा होता है, मूंगफली कम होती है, तो ये आपकी इच्छा के अनुसार है। तो मैंने एक कटोरी मूंगफली के साथ आधा कटोरी मैंने गुड़ लिया है और 2 बड़े चम्मच मैंने इसमें चीनी के डाल दिए। बहुत ही बढ़िया सी बनती है। इस रेशो से एक बार बना के देखिएगा। कटोरी का कोई भी नाप ले लीजिए आप, छोटी बड़ी, उस हिसाब से आप आगे गुड़ को भी नाप लीजिए। आँच हमारी बिल्कुल धीमी है इस बार, और धीमी आंच पे हम इसको चीनी को और गुड़ को अच्छी तरह से पका लेते हैं। लगातार चलाते रहिए, नहीं तो गुड़ जल जाएगा और गुड़ जलेगा तो कड़वाहट देगा chikki पे। एक ट्रे पे, एक बर्तन पे, एक प्लेट पे, किसी पे भी या किचन प्लेटफॉर्म पर भी थोड़ा सा घी लगा लें या तेल कुछ भी, ताकि ये chikki हमारी आसानी से निकल जाए। थोड़ा सा घी डाल देंगे, इससे बहुत ही बढ़िया सी शाइन वाली हमारी chikki बनेगी। देखिए घी डालते ही इसका टेक्सचर भी चेंज हो गया है। ज़्यादा नहीं डालना, बस एक चम्मच के करीब डाल दें। ये देखने के लिए कि गुड़ हमारा अच्छे तरह से कुक हो गया है। एक कटोरी में पानी ले लेंगे थोड़ा सा और ये थोड़ा सा गुड़ डाल के देखेंगे। ठंडा होने देंगे इसको थोड़ा। इसको निकाल के चेक कर लेंगे। ये देखिए अभी इस तरह से खिंच रहा है, तो अभी हमारा गुड़ तैयार नहीं हुआ है। थोड़ी देर और चलाते हैं इसको। दोबारा से थोड़ा सा गुड़ डाल के देखते हैं, ठंडा होने देते हैं। ये देखिए अब हमारा गुड़ खिंच नहीं रहा है और बिल्कुल इस तरह से टूट रहा है। ये देखिए जब ये कंडीशन आ जाए तो समझ लीजिए कि हमारा ये तैयार हो गया गुड़। एक चुटकी हम इसमें डालेंगे मीठा सोडा और साथ ही हम इसमें ये डाल देंगे हमारी मूंगफली। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। गैस को ऑन ही रखेंगे, बहुत सिम पे हमने ऑन रखा हुआ है क्योंकि जैसे ही हम ठंडा करेंगे ना तो ये बिल्कुल से हार्ड हो जाएगी, फिर इसको हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा। बस इसको आप गरम गरम ही झटपट से ट्रे के ऊपर निकाल लेते हैं।
इसको गरम गरम ही फैला लें, वरना ये फिर बिल्कुल जम जाती है। देखिए जमने भी लग गई है। थोड़ा सा घी लगा के कटोरी में इसको अच्छी तरह से प्रेस कर दीजिए। थोड़ी सी हम इसके ऊपर इलायची लगा देते हैं। आप चाहें तो पिस्ते की कतरन भी लगा सकते हैं, ड्राई फ्रूट भी लगा सकते हैं मतलब। और गरम गरम पे ही हम इस पर निशान लगा लेते हैं, जिस तरह की भी आप करना चाहते हैं इसके पीसेस। और इसको बिल्कुल ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद इसको डिमोल्ड करके देखेंगे। ये देखिए 15-20 मिनट हमने इसको रखा है। ये देखिए आराम से ये निकल गई है। और ये हमने कट लगाए थे तो इसलिए ये आराम से टूट भी रही है। देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी मूंगफली की चिक्की बनके तैयार हो गई है। आप भी इसको ट्राई करें घर पर और बिल्कुल मार्केट की जैसी चिक्की घर पर ही बनाएं। तो मिलते हैं फिर अगले व्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय, खुश रहिए।